Hello दोस्तों, स्वागत है आपका शो में। मैं sunil Kumar creative hairstylist और आज अगेन लेके आए हैं आप लोगों के लिए एक नई hairstyling की वीडियो। और आज का जो टॉपिक है दोस्तों वो काफ़ी डिटेल्ड है, एक्चुअली बेसिक स्टाइलिंग के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। जैसे कि आज के कुछ टॉपिक्स हम कवर करने वाले हैं, जैसे कि आपने how to do backcomb कैसे करें, टॉप एरिया पे दुपट्टा सेटिंग के लिए अगर कोई आप ब्राइडल बन बना रहे हो तो उसके टॉप एरिया पे स्टफिंग की, लॉन्ग स्टफिंग की सेटिंग कैसे करें फॉर दुपट्टा सेटिंग, मांग टिका कैसे लगाएं और साथ साथ में एक फ्रंट वेरिएशन की वीडियो भी हम देख लेंगे। और how to make top puff, मतलब अपने पूरा जो राउंड पफ बनता है फॉर दुपट्टा या ब्राइडल के लिए जो आप बनाते हो, अगर आपने हैवी दुपट्टा सेटिंग करनी है तो उसके लिए हम पूरा राउंड पफ कैसे बनाएं, तो उसमें कुछ सेक्शनिंग लेंगे हम जो आपका बिल्कुल इक्वल राइट पफ आता है तो वो देखेंगे इसमें होना कैसे। तो वीडियो को दोस्तों शुरू से लेकर आखिरी तक देखेगा ताकि आप एक एक चीज़ को अच्छे से समझ पाएँ। और ये काफ़ी डिटेल वीडियो होने वाली है तो प्लीज़ इसको शुरू से लेकर आखिरी तक देखिएगा ज़रूर, ताकि आप इसको अच्छे से अंडरस्टैंड कर सकें और आगे अपने स्टाइलिंग में अपने काम को आप इम्प्रूव कर सकें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले अभी हमने प्रिपरेशन जो है वो हमने neat and clean blow dry करके रखा हुआ है। थोड़ा सा क्रिम्पिंग भी आप कर सकते हैं वॉल्यूम एंड टेक्सचर के लिए, थोड़ा सा वॉल्यूम भी मिलेगा और टेक्सचर भी मिलेगा, ग्रिप भी मिलेगी आपको। अगर आप क्रिम्पिंग करते हैं तो थोड़ा सा ग्रिप मिल जाता है, हेयर जल्दी से फिसलता नहीं है। तो ये हमने कुछ इस तरीके से पार्टिंग ले रखी है। ये हमारा रेडियल पार्टिंग है, काइंड ऑफ ये आप जो बोलते हैं कि like ear to ear partition, मतलब इस कान से इस कान तक पूरा आपने kind of half round section आपने प्ले कर लेना है। इसको हम बोलते हैं रेडियल पार्टिंग। तो ये रेडियल पार्टिंग आपने लेनी है जहाँ से बाल का नेचुरल फॉल स्टार्ट, मीन्स जहाँ से बाल गिरना स्टार्ट हो जाता है ऑन टॉप एरिया से ऑन, बट हमने बिल्कुल यहाँ टॉप पे नहीं रखा, on the behind part, means ये ऑक्सीपिटल बोन है, इसके जस्ट टॉप एरिया पे यहाँ से आपका बाल नेचुरल फॉल मीन्स डाउनवर्ड्स की तरफ जाने लग जाता है। तो यहाँ से आपने ये सेक्शन ड्रॉ करना है, because आगे हमें वेरिएशन के लिए ज़्यादा बाल चाहिए तो हम यहाँ तक आपका पफ बन जाता है एंड then यहाँ से आगे वाले पोर्शन पे आप फ्रंट वेरिएशन के लिए आप कोई भी सी स्टाइलिंग आप प्ले कर सकते हो। तो सबसे पहले आपने रेडियल पार्टिंग ले लेनी है कुछ इस तरीके से, और इसके बाद हम यहीं से पहले बैक कॉमिंग करेंगे और फिर इस टॉप एरिया पे हम लॉन्ग स्टफिंग लगाएंगे फॉर दुपट्टा सेटिंग। और साथ साथ में हम देखेंगे कि पिनअप कैसे करते हैं, क्योंकि आप में से बहुत सारे लोग ने मेरे को पहले भी बहुत सारे लोगों ने कमेंट्स किया कि सर हम जो टॉप एरिया पे लॉन्ग स्टफिंग लगाते हैं तो वो सही से पिनअप नहीं हो पाता है या वो बहुत हार्ड होती है। तो उसी के बीच में हम थोड़ा सा उसी टॉपिक से रिलेटेड हम चर्चा करेंगे कि लाइक आपको कैसी स्टफिंग यूज़ करनी है, कैसे उसको पिनअप करना है और ये सारी चीज़ें कैसे होनी है। तो थोड़ा सा मैं आपको स्टाइलिंग को जूम करके दिखा लेता हूँ, केवल हेड के ऊपर फोकस करेंगे हम। तो मैं थोड़ा सा इसको एडजस्ट कर लेता हूँ ताकि आपको थोड़ा पास से दिखे।
ओके सो दोस्तों ये है हमारी रेडियल पार्टिंग। ये जस्ट हेयर के आपने बैक पॉइंट पे ली है। वैसे ये मैनिक्यून का हेड है, हो सकता है आप जब क्लाइंट के ऊपर ले रहे होगे तो ये आपका थोड़ा सा इस पॉइंट पे आए, तो उसके अकॉर्डिंगली आपने क्लाइंट के हेड के अकॉर्डिंगली आपने देख लेना है। बट ये ऑलमोस्ट जहाँ से बाल का नेचुरल फॉल स्टार्ट हो रहा वहाँ तक आपने लेनी है, ताकि यहाँ तक आपका पफ बन जाएगा और यहाँ से आगे आपको फ्रंट वेरिएशन के लिए आपको हेयर मिल जाएंगे। सी यहाँ तक पफ बनेगा और इतना पार्ट आपका फ्रंट वेरिएशन के लिए आ जाएगा। तो यहीं से सबसे पहले हमने ये इस पॉइंट से ही हम backcomb करेंगे और टॉप पॉइंट पे हम यहाँ पे स्टफिंग लगाएंगे। तो सबसे पहले आपने ये काइंड ऑफ छोटा सा सेक्शन आपने ले लेना है। ये हल्का सा आपने काइंड ऑफ सी सेक्शन या डी सेक्शन आप कह सकते हैं, because of ये यहाँ से और it's kind of D, तो ये आपने इस तरह का सेक्शन ले लेना है। इसको करेंगे हम backcomb. अब backcomb सारी आपने रूट एरिया पे रखनी है। ये देखिए हम जो backcomb कर रहे हैं वो सारी backcomb जो है वो रूट एरिया पे रहेगी। ये देखिए केवल केवल और रूट एरिया पे। तो इसको आपने backcomb करना है रूट एरिया पे और फिर इसके ऊपर हम करेंगे हेयर स्प्रे। ओके, इसके ऊपर करेंगे हम हेयर स्प्रे। हेयर स्प्रे मैं अभी यूज़ कर रहा हूँ ये नोवा गोल्ड का, थोड़ा स्टिकी होता है बट 4 नंबर का इसका होल्ड पावर होता है, तो इसको आप यूज़ कर सकते हो। जैसा आपको इसको इसके रूट एरिया पे करना है और इस बैक कॉमिंग को हल्का सा प्रेस कर देना है, आपने सेक्शन को फॉरवर्ड की तरफ डाल दें। Now stuffing जो है आपकी लॉन्ग स्टफिंग आप लगा रहे हो तो यहाँ तक आएगी और दूसरा सेक्शन जो है हम यहाँ से लेंगे because यहाँ तक हमारी लॉन्ग स्टफिंग आने वाली है, तो इसकी सपोर्ट के लिए कि उसको लॉक करने के लिए आपने इस पर backcomb करना है। यही backcomb से हम आपकी स्टफिंग को जो आप टॉप एरिया पे लगाओगे तो ये इसको होल्ड करने के लिए काम आएगी। जस्ट स्प्रे करें इसके ऊपर एंड इसको प्रेस करें, इसको भी आपने फॉरवर्ड की तरफ प्ले कर लेना है। सेम आपका अदर पॉइंट यहाँ तक आएगा लॉन्ग स्टफिंग का, तो यहाँ से भी आपने सेक्शन उठा लेना है और इसको भी आपने backcomb करना है ऑन रूट एरिया। आप अभी क्रॉस कर सकते हो बट बैक कॉमिंग जो रहेगी वो केवल आपकी रूट एरिया पे रहेगी। स्प्रे करें और इसको हल्का सा प्रेस कर दें ताकि वो थोड़ा सॉलिड हो जाए। अब आपने सारे सेक्शन पीछे की तरफ आपने नेचुरल फॉल जैसे थे वैसे आपने इनको प्ले कर लेना है। तो सारे बाल नेचुरल फॉल पे चले जाएंगे, जैसे वो गिर रहे हैं या जैसे वो जा रहे हैं उनको जाने दें। बस ये हमें केवल और केवल ये रूट एरिया पे backcomb चाहिए फॉर the supporting purpose के लिए। और अब जो है आपने फ्रंट पॉइंट पे आ जाना है और अब हमने एक Like kind of big D section, ये लाइक आपका ये आपने एक छोटा सा सेक्शन लेना है, अराउंडली 2 इंच के आसपास में आपने ये सेक्शन लेना है। इसको आप डी सेक्शन बोलें या काइंड ऑफ सी सेक्शन बोलें, तो ये कुछ इस तरह का सेक्शन आपका निकलता है। मैं भी आपको दिखा देता हूँ। सो जस्ट इतना ब्रॉड ये होना चाहिए और इसी में हम जो है वो स्टफिंग की सेटिंग करने वाले हैं। तो आपने ये टॉप एरिया पे ये देखिए, आपने ये टॉप एरिया पे कुछ इस तरीका का सेक्शन ये ले लेना है। ये इस पॉइंट से और इस पॉइंट तक, ये देखिए कुछ इस तरीका का सेक्शन हम लेंगे और इसको हम कर लेंगे, यहाँ से लिया है हमने और इस पॉइंट तक। तो इस तरीके का सेक्शन आपने हल्का सा डी मेंशन करते हुए कि ये स्ट्रेट है and it's a kind of D, तो इसलिए हम इसको कहते हैं काइंड ऑफ डी सेक्शन। तो ये आपकी जो इसकी ब्रॉडनेस होनी चाहिए, ये रिसीजन टू रिसीजन एरिया के अकॉर्डिंगली इसकी ब्रॉडनेस हम रखेंगे और इसको आपने जस्ट रूट एरिया पे backcomb करना है। तो इसको मैं दिखा देता हूँ आपको backcomb, ये देखिए, तो backcomb जो रहेगा जस्ट सेक्शन के पीछे पीछे ही रहेगा। तो ये हम backcomb करेंगे। ये देखिए सारी backcomb हम रूट एरिया पे प्रेस करेंगे। मैं आपको थोड़ा सा इधर से दिखा देता हूँ। बैक कॉम्बिंग जो है सारी पीछे पीछे रहेगी और रूट एरिया पे। ओके, बैक कॉम्बिंग के लिए हमने इसको कॉम किया है और सारी बैक कॉम्बिंग जो है वो रूट एरिया पे रहेगी। जो सारी बैक कॉम्बिंग ये देखिए हमने रूट एरिया पे पहुंचाई हुई सारी बैक कॉम्बिंग। सेक्शन को क्रॉस नहीं करना, ये देखिए ऐसे क्रॉस नहीं करना इसको, बिल्कुल आप सेक्शन के पीछे पीछे ही रखें backcomb, इसको क्रॉस नहीं करेंगे। अगर क्रॉस करेंगे तो आपका backcomb इधर फ्रंट पे भी आ जाता है, तो जस्ट इसको ऐसे क्रॉस नहीं करना आपने, जस्ट सेक्शन के पीछे पीछे रखें कि ये इसको क्रॉस ना करें। एंड जब आप इसको सेक्शन को बैकवर्ड की तरफ प्लेस करेंगे तो आगे से ये पूरा नीट इफेक्ट रहेगा और पीछे पीछे आपको केवल बैक कॉम्बिंग दिखेगी। ये देखिए, जिससे ये आपके फ्रंट पे नीट इफेक्ट रहेगा और पीछे से केवल backcomb का सपोर्ट रहेगा। तो ये तो पहले इस तरीके से आपने बैक कॉम्बिंग सीखनी है कि आपका backcomb जो पीछे पीछे रहे। Then now हमने इसमें स्टफिंग सेटिंग करनी है तो हम इसमें स्टफ backcomb करेंगे। तो अब आप इसको क्रॉस कर सकते हो फॉर स्टफ backcomb के लिए। अब आपने इसको स्ट्रॉन्ग backcomb करना है। ये देखिए हम इसको स्टेप करते करते बिल्कुल टॉप पॉइंट तक ले गए हैं, ये मैं आपको दिखा देता हूँ। और ये बिल्कुल हमने इसको टॉप पॉइंट पे इसको हमने ऐसे होल्ड कर दिया है। ये ड्राई backcomb है अभी, ये देखिए बिल्कुल ड्राई backcomb किया हुआ है। अब इसमें आपने हार्ड स्प्रे नहीं यूज़ करना, you have to use just, ये देखिए हम ये ओसिस का स्प्रे यूज़ कर रहे हैं, शाइनिंग स्प्रे, ताकि ये वाला backcomb ईजिली खुल जाए और क्लाइंट को भी प्रॉब्लम नहीं होएगा, इससे ये जल्दी खुल जाएगा।
तो आपने ऐसे ये हार्ड backcomb करना है। नाउ हम इसमें जो है लॉन्ग स्टफिंग लगाएंगे। ये लॉन्ग स्टफिंग हम यूज़ करेंगे इसमें। तो इसको जस्ट एलिवेशन में रखना अपने आगे की तरफ। स्टफिंग को ऐसे रोल करें अंदर की तरफ और इसको जस्ट रोल करते हुए आपने इसको रूट टॉप एरिया पे, ये देखिए रूट एरिया पे सेट कर लिया है। और जो ये आपने रोल किया हुआ हेयर है इसको आपने स्प्रेड भी कर देना है। तो ये टॉप एरिया पे सेंटर पॉइंट पे आपकी स्टफिंग आ जाएगी। मैं फ्रंट से भी दिखा देता हूँ आपको। ये देखिए बिल्कुल सेंटर पे आपने इसको लगाना है, सेंटर पॉइंट पे। और एक बार ही आपने देख लेना है कि ये टॉप एरिया पे ही है या नहीं, क्योंकि जो भी आप दुपट्टा सेटिंग करोगे उसके लिए जो भी दुपट्टे का वेट है वो आपका टॉप एरिया पे आना चाहिए। तो इसको आपका टॉप एरिया पे होना ज़रूरी है। तो हम इसको टॉप एरिया पे सेट करेंगे। अब पिनअप हम कैसे करेंगे, ये देखिए बॉबी पिन लेंगे आप। अब इसको आपने बॉबी पिन से लॉक करना है या बॉब पिन जो भी आप कहते हैं। ये बॉब पिन है, ये आप देख सकते हैं बॉब पिन। तो ये जो backcomb किया था सपोर्टिंग के लिए, इसको आपने बॉब पिन के ये नीचे वाला पार्ट, ये नीचे वाले पार्ट से इस पे जाएंगे और ऊपर वाले पार्ट से स्टफिंग का नेट लेंगे और जस्ट स्टफिंग के अंदर चले जाना है, नीचे अंदर नहीं जाना, बस इसके डाउन पॉइंट पे चले जाना है। तो ये पहली बॉब पिन आपने इस तरीके से लगा लेने हैं। Now again दूसरी, ये हमने जो पहले backcomb किया था, ये यहाँ से आपने इसका बॉबी पिन का नीचे वाला, आपने ये नीचे वाली ग्रिप का आपने इसको डालना है। ये देखिए सपोर्टिंग के लिए, और ऊपर स्टफिंग का नेट लिया। इसको स्टफिंग के नीचे जा रहे हैं हम, डायगोनली नीचे जा रहे हैं, इसके अंदर नहीं जा रहे, यहाँ जाना है अंदर। Now again यहाँ से भी just back comb supporting hair लिए, इससे ये पॉइंट से इसका नेट लिया और जस्ट डाउनवर्ड्स की तरफ। तो ये बेस क्या बन रहा है, आपने जो ये backcomb के लिए आपने ये सेक्शन लिए थे, ये इसको टाइट करके ग्रिप कर लेगा, जिसकी वजह से आपकी स्टफिंग जो है वो काफ़ी टाइट लॉक्ड रहेगी। और कॉर्नर पॉइंट पे ये चीज़ें उठ जाती हैं तो इनको भी आपने लॉक करना है। ये साइड पॉइंट पे जो आपने backcomb किया था, स्टफिंग का नेट लें और स्टफिंग के नीचे ही आपने इसको दबा देना है, तो ये उठेगी नहीं। और इस पॉइंट से भी आप इसको नीचे हेयर लें और इसको ही आपने हेयर के साथ में ही नीचे प्रेस करके लॉक कर देना है। अगेन दूसरी साइड से भी हम यहाँ से ये सेक्शन उठ जाएगा, इसको भी आपने प्रेस करना है, पीछे हेयर के सपोर्ट की मदद से इसको दबा देना है और लॉक कर देना है बॉबी पिन से। यहाँ से भी इसको पुश करें एंड जस्ट यहीं से बॉबी पिन लगा देनी है। इसको दबा के आपने बॉबी पिन लगानी है, फिर ये उठेगा नहीं। ये देखिए अभी ये बिल्कुल टाइट है, कहीं जाएगा नहीं, ये काफ़ी सॉलिड टाइट हो चुका है क्योंकि हम इसको बॉबी पिन से लॉक कर रहे हैं। बॉबी पिन से आपका पिनअप काफ़ी टाइट होता है तो ये कहीं जाएगा नहीं। सो ये आपने टॉप एरिया पे इस तरीके से आपने ये लॉन्ग स्टफिंग लगा लेनी है। इसको थोड़ा सेंटर में करते हैं।
ये देखिए, तो ये आपका टॉप पॉइंट पे स्टफिंग लग चुका है और दुपट्टा की सेटिंग इसी के ऊपर आने वाली है। तो इस कॉर्नर से इस कॉर्नर तक इसकी कवरेज आ गई। अब आपने साइड से एक और सेक्शन लेना है, तो मैं दिखा देता हूँ आपको साइड से। तो साइड से भी आप थोड़ा सा डायगोनल सेक्शन रखेंगे और फॉरवर्ड की तरफ आगे आते हुए रखेंगे, और सेंटर से नहीं लेना, कॉर्नर पॉइंट से, यहाँ से कॉर्नर पॉइंट, ये देखिए ये सेंटर है तो यहाँ कॉर्नर से हमने लेना है। ओके, इसमें हमने मांग टीका सेटिंग भी करनी है। वैसे मांग टीका सेटिंग इसके पहले हो जाएगी, तो सपोज़ आप कभी कभी भूल जाते हैं, अच्छा हुआ कि मैं भी भूल गया कि कभी कभी क्या हो जाते हैं हम मांग टीका सेटिंग करने भूल जाते हैं और बाद में आप ये लॉन्ग स्टफिंग वगैरह लगा देते हैं या पफ बन जाता है, बाद में क्लाइंट को याद आते कि हो हमने तो मांग टीका लगाना था, और फिर हम फंस जाते हैं कि मैम आपने पहले क्यों नहीं बोला, तो और कई बार हम भी भूल जाते हैं। तो हम कैसे हम मांग टीका को लगा सकते हैं स्टफिंग लगाने के बाद या पफ करने के बाद भी। तो अभी हम सेंटर पार्टीशन देखें, पहले मांग टीका सेटिंग कर लेते हैं। तो ये जो है एक मांग टीका है, ये देख लीजिए ये मांग टीका है, इसमें हमने ये थ्रेड बांध रखा है। तो इस तरीके से आपने मांग टीका में ये लगा लेना है। एंड now इसमें आपने बॉबी पिन्स को जस्ट ओपन करना है। ये देखिए इस तरीके से ये बॉबी पिन को ओपन करेंगे हम, और बॉबी पिन के नीचे वाले फ्लैप पे आपने इसको बांध देना है। ये बॉबी पिन के नीचे वाले पॉइंट पे हम इसको बांध रहे हैं, ये देखिए, एंड जस्ट इसको लीव कर देंगे तो ये बॉबी पिन में हैंग हो जाएगा। नाउ आप इसको जहाँ पे आपने इसको प्लेस करना है वहाँ पे रखेंगे, और स्टफिंग के नीचे नीचे से आपने ये देखिए यहाँ पे हमने इसको रखना है। ये बॉब पिन जो है ये यहाँ से आपने स्टफिंग के यहाँ से और बैक पॉइंट से आपने निकाल देनी है। तो यहाँ से आपने अंदर डाली और इस बैक पॉइंट से आपने इसको निकाल देना है। ये देखिए मैं दिखा देता हूँ, यहाँ से आपने इसको फील करना है। ये देखिए, तो बॉब पिन को आपने यहाँ से इस पॉइंट से ये देखिए निकाल दिया हमने इसको। तो इसको आपने जस्ट बैकवर्ड की तरफ पुल कर लेना है और ये मांग टीका आपका जहाँ पे आपने इसको प्लेस करना है, ये देखिए ये सेंटर पॉइंट पे मांग टीका आपका आ जाएगा इस तरीके से। इसकी प्लेसमेंट जितनी नीचे रखनी है उतनी रखें, क्लाइंट को पूछ के कि मैम इसको यहीं पे सेट करें, तो जहाँ पे उनको चाहिए वहाँ पे इसको सेट करें। Now thread को छोड़े ना, क्योंकि अभी ये टाइट करके लॉक नहीं है। अब इस पॉइंट पे हमने पीछे इसको लॉक करना है। तो इसको लॉक करने के लिए आप इसको थ्रेड को लॉक करोगे तो पहले आपने एक बॉब पिन जहाँ पे आपने ये पीछे के सेक्शन है जिस पे हमने पहले backcomb किया था स्टफिंग की लॉकिंग के लिए, तो थ्रेड के ऊपर ही आपने दो बॉब पिन लगा देनी है क्रिस एंड क्रॉस करके। ये देखिए ये क्रिस एंड क्रॉस करके हमने इसको लगा लिया है और इस थ्रेड को आपको इसके चारों तरफ घुमा देना है।
ये इधर और ये इधर, इसको जस्ट आपने रोल कर देना है। ये देखिए, तो ये बिल्कुल थ्रेड के मदद के साथ में आपका, थ्रेड के साथ में आपका लॉक हो जाएगा। अब ये मांग टीका आपका कहीं जाने वाला नहीं है। तो इस तरीके से आप विथ थ्रेड के साथ में मांग टीका सेटिंग करेंगे तो ये आपका मांग टीका सेट हो चुका है। अब हम जो है साइड कॉर्नर वाला सेक्शन लेते हैं और साइड पॉइंट की भी हम कवरेज कर लेते हैं। तो अब ये साइड से हमने सेक्शन लेना है। ये देखिए, यहाँ से आपने साइड से सेक्शन लिया और इसको भी आपने backcomb करना है और जस्ट बैकवर्ड की तरफ हम इसको प्लेस करेंगे। तो आपने इसको कॉम किया, ये टेंगल फ्री होना चाहिए। Now just do back comb on the root area, पीछे पीछे रखना है, क्रॉस नहीं करेंगे बैक कॉमिंग को। और स्प्रे, और इसको फिर प्रेस करें और स्ट्रेट जाना है आपने, ऊपर की तरफ नहीं जाना, जस्ट गो स्ट्रेट वर्ड, आपको सीधे सीधे ही जाना है। इसको हल्का सा स्प्रेड करें। क्लाइंट के फेस के अकॉर्डिंगली आपने ये वॉल्यूम रखना है, साइड वॉल्यूम, और इसको आपने जस्ट स्टील सेक्शन क्लिप से पीछे होल्ड कर लेना है। ये देखिए, इस पॉइंट पे हमने इसको होल्ड कर लिया है। अब बैक कॉमिंग पीछे पीछे रखेंगे तो आगे फ्रीजनेस नहीं आएगी, अगर आप क्रॉस करोगे तो ये आगे चली जाएगी। तो कोशिश करें कि पीछे पीछे backcomb रहे, क्लाइंट के फेस के अकॉर्डिंगली इसको इवन रखें कि यहाँ से होके पूरा लो पॉइंट तक सही आ रहा हो। तो आप मिरर में या एक बार चेक कर लें या ठीक आ रहा है। इसको थोड़ा सा प्रेस करके देखें कि इसकी ओवरलेंथ सही आ रही है या नहीं, तो ये बिल्कुल सही आ रहा है। तो इसको आपने यहाँ पे जो है बॉब पिन से लॉक कर देना है। तो इसको हमने जस्ट हल्का सा ट्विस्ट कर लें ताकि इसकी ग्रिप थोड़ी सही बने, और इसको आपने बॉब पिन से बेस हेयर के साथ में लॉक कर देना है। 2 पिन लगा लें या 3 पिन भी आप लगा सकते हो। जब तक ये लॉक ना हो थोड़ा सा टाइट करके आप 2-3 पिन आप लगा सकते हैं। तो इस तरीके से ये लॉक हो जाएगा। नाउ अभी हम सारे सेक्शन सेपरेट सेपरेट लॉक कर रहे हैं। पहला सेक्शन लिया, उस पर स्टफिंग लगाई, उसको लॉक कर दिया। दूसरा लिया, उसको आपने पीछे ले आके उसको भी लॉक कर दिया, कॉर्नर का सेक्शन। Now again दूसरी साइड से भी सेम सेक्शन हम ड्रॉ करेंगे और इस ब्लैक पार्ट को भी हम हाइड करेंगे, I mean side corner को भी आप कवरेज देंगे। तो ये भी आपने सेंटर से नहीं लेना, हमने साइड से लेना है, ठीक है। आप लोग क्या मिस्टेक करते हो, सेंटर से लेते हो बार बार, तो इसको सेंटर से नहीं लेना। कवरेज कहाँ है, यहाँ है, किधर है, साइड पॉइंट पे। हाँ बिल्कुल ठीक है, साइड पॉइंट पे कवरेज देनी है आपने, तो आप यहीं से लोगे, सेंटर से नहीं लेना, ठीक है। ये मिस्टेक नहीं करेंगे आप लोग। तो जस्ट इसको आगे आते हुए ये देखिए, तो थोड़ा सा फॉरवर्ड रखा हमने, बिल्कुल इसको सीधा नहीं लिया, थोड़ा सा आगे आते हुए, क्योंकि इसी से आपका फोर्थ सेक्शन निकलेगा। तो इसको भी आपने जस्ट backcomb करना है। सेक्शन के, ये देखिए सेक्शन के पीछे पीछे हम backcomb रखेंगे, क्रॉस नहीं करेंगे। तो ये देख लीजिए कि आपने जस्ट इसको स्ट्रेट रखा है, backcomb पीछे पीछे, क्रॉस नहीं करना सेक्शन को। और अगेन इस पर भी आपने हार्ड स्प्रे, ये देखिए nova gold का स्प्रे हम यूज़ कर रहे हैं, हार्ड स्प्रे करना है। स्प्रे करने के बाद इसको प्रेस ज़रूर करें हल्का सा, हल्के हाथों से, और इसको पीछे की तरफ आपने ले जाना है। ये देख लीजिए आगे आगे बिल्कुल आपका नीट है, कोई backcomb नहीं है because of हमने करी ही नहीं है क्रॉस बैक कॉमिंग। तो इस तरीके से आपका टाइम भी सेव होएगा और आपकी बैक कॉमिंग भी जो रहेगी नीट रहेगी एक बारी में ही। स्टील की सेक्शन क्लिप से इसको होल्ड कर लें पिनअप के लिए, आपके लिए इजी रहता है कि आपके दोनों हैंड जो है फ्री हो जाते हैं पिनअप करने के लिए और आप अच्छे से इसको टाइट करके पिनअप कर सकते हो। पिनअप जब भी करते हैं आप तो जो है इसको क्रिस क्रॉस में ज़रूर लॉक करें, मीन्स दो बॉबी पिन ज़रूर लगाएं, इससे आपका सेक्शन जो है कहीं जाता नहीं है, टाइट करके लॉक हो जाता है। तो ये भी आपने यहाँ पे लॉक कर देना है। ये देखिए तो दोनों कॉर्नर से आपने इसको नीट कर लिया है। अब कवरेज जो है आपको यहाँ पे चाहिए, दिख रहा है आपको ये मिड वाला पार्ट जो है क्या है, फ्रिजी है अभी, और अभी राउंड भी नहीं है, डिसकनेक्टिंग फैक्टर है, यहाँ नीट है, यहाँ नीट है, लेकिन ये वाला पार्ट थोड़ा फ्रिजी है। तो अभी फोर्थ सेक्शन आपका निकलेगा, तो यहाँ से आपने लास्ट सेक्शन है, इसके जाने के बाद आपका पफ कंप्लीट हो जाएगा। यहाँ से और ये सेंटर पॉइंट तक आपने इसको स्ट्रेट ड्रॉ करना है और इसको आपने मर्ज कर देना है। तो ये इस साइड का सेक्शन हो गया, ये पूरा राउंड सेक्शन बन जाएगा आपका। Now again दूसरी साइड से भी आप सेम टेक्निक करने वाले हो। यहाँ से भी आपने ये देखो आगे आते हुए लिया था हमने ये सेक्शन, तो सेंटर पॉइंट से इसको भी हम मिलाने वाले हैं। ये देखिए तो ये भी आपका ये निकल गया सेक्शन। दोनों सेक्शन को एक साथ मिलाएं और देखें आपका ये मिड वाला सेक्शन जो है वो पूरा कवर हो भी रहा है या नहीं हो रहा है। तो ये हमारा पूरा सेक्शन जो है वो कवर हो रहा है, पूरा जो फ्रंट वाला सेक्शन रहेगा ये पूरा आपका राउंड में आ जाएगा सेक्शन। ये देखिए तो ये कुछ इतना ब्रॉड सेक्शन आपका दोनों साइड से मिला के निकलेगा और ये इस बीच वाले पॉइंट को कवर करेगा। तो इसको भी आपने backcomb कर लेना है। सेक्शन के पीछे पीछे ही हम बैक कॉमिंग रखेंगे। Now I am just doing back combing on behind the section, section के पीछे पीछे ऑन रूट एरिया, रूट area पे बैक कॉमिंग रखनी है। हार्ड स्प्रे यूज़ करेंगे, कोई सा भी हार्ड स्प्रे आप यूज़ कर सकते हो। अभी हम nova gold यूज़ कर रहे हैं, टाफ्ट यूज़ कर सकते हो, गैट्सबी है, कोई भी होल्डिंग स्प्रे, चाहे वो ब्रांडेड हो चाहे वो नॉन ब्रांडेड हो, तो वो भी आप यूज़ कर सकते हो। जस्ट do comb, comb करना है नीट वे से।
एंड लास्ट आपने स्प्रे करना है, दूर से स्प्रे करें ताकि वो ज़्यादा क्वांटिटी में ना लगे। और इधर से भी नीट करेंगे, इस कॉर्नर से भी नीट करेंगे। ये देखिए, तो इस तरीके से आपका यहाँ से यहाँ पूरा नीट पफ आपका बन जाएगा। ये देखिए कॉर्नर से भी मर्ज करें। सबसे पहले ये कनेक्टिंग पॉइंट आपको मिलाने हैं क्योंकि इसलिए हमने इसको स्ट्रेट ले गए थे। इधर से भी इसको स्प्रेड करें मर्ज करते हुए। पीछे आपने इसको हल्का सा ट्विस्ट कर लेना है और स्टील की सेक्शन क्लिप लगा लेनी है। ये देखिए, तो ये आपका पफ बन जाएगा इधर से और इधर से भी। ये इस तरीके से आपने इसको कंप्लीट कर लेना है। कॉम कर लें जहाँ पे आपको फ्रिजनेस नज़र आती है। और पीछे भी हम इसको जो है बॉबी पिन से टाइट करके लॉक कर लेंगे। तो यहाँ पे भी हम इसको जो है लॉक कर लेते हैं बॉब पिन से। एक बॉब पिन आपने यहाँ लगा लेनी है, दूसरी बॉब पिन भी आपने लगा लेनी है। तो ये सेक्शन भी हमारा लॉक हो गया है। इसको भी आप क्रिस क्रॉस करके लॉक कर लें। ये ध्यान रहे कि ये सेक्शन आपका लूज ना हो, तो पिन्स आप लगा लें। बैक पॉइंट पे चाहे आप ओपन स्टाइलिंग प्ले कर रहे हो, चाहे आप बन स्टाइलिंग बना रहे हो या ब्राइडल बन आप बना रहे हो, तो इन पिन्स को आपने हाइड कर लेना है। ओके, तो ये है हमारा मांगटिका सेटिंग और ये कुछ इस तरीके से आपने ये पफ बना लेना है। बैलेंसिंग की नीड जहाँ पे है वहाँ पे आप टेल कॉम से, जैसे यहाँ पे हल्का सा डाउन है तो यहाँ से आपने इसको ऊपर हाथ रखे और दोनों तरफ से प्रेशर देना है आपने, एंड then जाके आपने इसको बैलेंस करना है। तो उसको हम थोड़ा सा बैलेंस कर लेते हैं। दोनों तरफ से आप इसको प्रेशर देंगे, ये हाथ का कर्व रखते हुए इसको आपने बैलेंस करना है और इसको जस्ट नीट करें। आपने इसको नीट बनाना है क्लाइंट के फेस के अकॉर्डिंगली। तो कुछ इस तरह का आपका ये पफ बन जाएगा। पूरा राउंड होना चाहिए, यहाँ से यहाँ नीट बिल्कुल गोल होना चाहिए। Now I am just taking side parting. हम साइड पार्टीशन के साथ में इसको बना रहे हैं, तो हमने इस साइड पार्टीशन लेना है। simple सा फ्रंट हम इसमें प्ले कर रहे हैं, कोई ज़्यादा ड्रामेटिक नहीं है। तो वो भी आपने केवल बॉक्स सेक्शन में इसको आपने कंप्लीट करना है, या क्लाइंट का नेचुरल फॉल है तो उसमें भी आप प्ले कर सकते हो, या क्लाइंट को केवल फॉल, हल्का सा फॉल चाहिए, बाकी सारे सेक्शन को आपको जस्ट कॉर्नर पॉइंट पे tong machine, curler machine use करनी है, बाकी आपको लुक जो है फॉल में ही देना है। तो आपने इस सारे सेक्शन को एक साथ लेना है और इसको फॉल में ही आने दें। यहाँ पे अगर वॉल्यूम चाहिए तो हल्का सा आप इसको लिफ्ट कर सकते हैं ऊपर की तरफ और वॉल्यूम प्ले करें, नहीं तो जस्ट आपको इसको फॉल में ही देना है। तो ये सेक्शन आपका फॉल में आ जाएगा। Now other side से आप उसके अकॉर्डिंगली आप इधर बैलेंस करोगे कि आपको ये वाला सेक्शन ऊपर की तरफ सूट करेगा, डाउन में, या किधर आपने इसका लुक देना है। तो पहले हम उधर वाले सेक्शन को कंप्लीट कर लेते हैं।
पार्टीशन चेक कर लें, लेफ्ट राइट किधर देना है, जिधर भी ज़्यादा सूट करेगा उधर आप फॉल देने वाले हैं। एक बार ही हम अदर साइड की पार्टीशन भी देख लेते हैं, मे बी उधर ज़्यादा अच्छा लगे लुक इसका, तो देख लेते हैं। तो इधर भी जो है हम इसको प्ले करके देख लेते हैं। सो now बताइए आप लोगों को किधर ज़्यादा फॉल इसका अच्छा लग रहा है, उधर या इधर? बताइए बताइए, लेफ्ट या राइट? ये इसका राइट पार्टीशन है। राइट पार्टीशन करके थोड़ा सा हिट एंड ट्रायल करके देखिएगा ताकि क्लाइंट को भी आइडिया मिले और आपको भी थोड़ा सा आइडिया मिले। इधर इसको प्ले करेंगे और यहाँ से आप इसको आउटवर्ड करोगे। ओके, तो इधर देते हैं तो कुछ इस तरीके की लुक आएगी। इसको थोड़ा सा वॉल्यूम दे सकते हैं। तो ये इधर का लुक है फाइनली, और उधर का लुक करके देखेंगे, देख लेते हैं एक बारी और। तो ये साइड पार्टीशन ली, इसको भी हमने इधर प्ले किया और इधर प्ले करने के बाद आपने इसको हल्का सा यहाँ से वॉल्यूम देना है और यहाँ से आउटवर्ड कर देना है। तो किधर वाला ज़्यादा अच्छा लग रहा है आप लोगों को बताइए, उधर या उधर? ओके, इसको आपने जस्ट यहीं से टर्न आउट करना है। वैसे दोनों साइड में अच्छा लग रहा है, कहीं भी आप दे सकते हो। तो चलो फ़िलहाल हम इसी साइड कर रहे हैं, वैसे उधर भी कर सकते हैं। तो ये ना सोचे कि जिसने उधर बोला था उसका नहीं किया इधर किया, ठीक है। <laughs> तो उधर भी आप प्ले कर सकते हो, both side you can play. हाँ, इधर भी हम प्ले कर सकते हैं, ऐसी बात नहीं है, और उधर भी हम प्ले कर सकते हैं। देख लीजिएगा क्लाइंट के फेस पे जिधर ज़्यादा सूट कर रहा हो। ओके, तो हम फाइनली उधर प्ले करेंगे। तो आपको जो नीड है वो केवल बॉक्स एरिया की नीड है, बाकी नीचे हुए सेक्शन को आपने, क्योंकि ये ऑलरेडी काफ़ी डेंस है तो इसकी डेंसिटी को हम कम करेंगे। और इस सेक्शन को पहले आप पीछे ले जाएं और सिंपली आपने स्ट्रेट ले जाके इसको पीछे लॉक कर देना है। एयर को हल्का सा कवर करते हुए पीछे ले जाएं और बॉब पिन से इसको लॉक कर लें, क्योंकि इसने इस फॉल के नीचे दिखना नहीं है। तो उस सेक्शन को हम पीछे ले जाएंगे और इसको पीछे पिन अप कर देंगे। नाउ ये टॉप पॉइंट का सेक्शन है, इसको आपने जो है नेचुरल फॉल पे जाने दें। इसको वॉल्यूम चाहिए, वैसे तो ये लुक ही कुछ ऐसा है कि आपने इसको नेचुरल फॉल पे देना है। यहाँ पे आप हल्का सा लुक को इन्हेंस कर सकते हैं। ये देखिए, इसको कॉम करें और इसको जस्ट नेचुरल फॉल पे जाने दें, फ्लैटर मोड पे ही। तो यहाँ पे आपने इसको नीचे जाने देना है नेचुरल फॉल पे, और यहीं से ही आपने इसको कर्ल मशीन से जस्ट टर्न आउट करना है। तो हम ये 22 mm का हम टोंग यूज़ कर रहे हैं, तो इसको हम ऑन कर लेते हैं। यहाँ से पहले आपने हल्का सा इसको लिफ्ट करना है एंड फॉर the volume के लिए माइनर सा।
Because of अगर हल्का सा वॉल्यूम क्लाइंट के फेस के ऊपर सूट करता है तो आपको थोड़ा सा वॉल्यूम देना पड़ेगा इधर, और बाकी को आपने बिल्कुल नेचुरल फॉल पे ही जाने देना है। तो इतना ही इनफ है, ज़्यादा वॉल्यूम देने की नीड नहीं हमें, क्योंकि इसका लुक थोड़ा अलग है। और बाकी हेयर को आपने यहीं से इस कॉर्नर पॉइंट से आप जस्ट टर्न आउट करोगे, आउटवर्ड कर्ल करना है। ये कर्लर आपने ले लेना है और यहीं से आपने डायगोनल रखना है इसको। ये देखिए तिरछा रखा हुआ हमने, और इसको बैकवर्ड की तरफ आपने इसको बस यहीं से रोल आउट कर देना है। जहाँ से आपको टर्न आउट चाहिए, जहाँ से आपको टर्निंग आउट पॉइंट चाहिए, यहाँ से मुड़ना है इसने, यहाँ से मुड़ना है, जहाँ से भी आपको टर्न आउट चाहिए वहीं से। और थोड़ा सा इसको डायगोनली रखेंगे आप लोग, तो बस इसको पूरा भी रोल करने की नीड नहीं है, जितना आपने रोलिंग पॉइंट शो करना है उतना ही आप इसको रोल करें। ये देखिए टर्न आउट कहाँ से चाहिए ये ज़रूर ध्यान रखें, आउटवर्ड। ये देखिए यहीं से हम इसको टर्न आउट करेंगे। तो अभी हम इसको जस्ट रोल कर रहे हैं, इसको होल्ड रखें एंड then इसको आपने यहीं से आपने बैकवर्ड की तरफ रोल कर लेना है। ये देखिए ये सेक्शन हमारा आउटवर्ड रोल हो गया है। फॉल जहाँ तक चाहिए वहाँ तक हम दिखाएंगे और साथ साथ में आपने होल्डिंग स्प्रे यूज़ करना है, इसको नीट करना है, इसका फॉल लुक आपने दिखाना है यहाँ से। Simple C and neat look है, बट काफ़ी अच्छा ये लगता है। एंड then यहीं से आपने फॉल देखना है और यहीं से आप इसको जस्ट टर्न आउट कर दोगे। ये देखिए इस कॉर्नर पॉइंट पे आपने इसको आउटवर्ड की तरफ ले जाना है यहाँ से, और जस्ट ये रोल मेंशन करते हुए आपने बस आपने ये थोड़ा फॉल थोड़ा डाउन रखना है ताकि इसकी लुक जो है वो क्लाइंट के फेस पे आए। थोड़ा डाउनवर्ड्स रखेंगे हम, और ये रोलिंग पॉइंट नज़र आना चाहिए, बट कि ऐसा ना हो कि ये रोलिंग पॉइंट नज़र ना आ रहा हो। यहीं पे आप इसको जो है जूड़ा पिन से फ़िलहाल के लिए हम इसको होल्डिंग के लिए रख रहे हैं। ये 1 and just 2 for the holding purpose आप यहाँ पे इसको रख लें, because हमने इसको यहाँ पर ऐसे ही लॉक करना है, तो हम ये जूड़ा पिन लगा रहे हैं। एंड जस्ट 3 एंड जस्ट इसको 4 ऊपर की तरफ चलें, because हम इसको यहीं लॉक करने वाले हैं। तो ये पूरा रोलिंग पॉइंट आपका यहाँ से इन the corner point से शो करेगा। फॉल जितना दिखाना है क्लाइंट के फेस के अकॉर्डिंगली उतना आपने फॉल दिखा लेना है। और साइड लॉक्स को थोड़ा कवर करते हुए देंगे हम, ये ना हो कि यहाँ से आपके हेयर दिख रहे हो, तो इसको थोड़ा सा साइड लॉक्स को आप कवर करोगे।
तो इस तरीके से आपने ये इस साइड का फ्रंट सॉरी दिखाना है। इसको थोड़ा टाइट कर लेते हैं और काफ़ी अच्छा लगता है। ये simple सा ही है और काफ़ी एलिगेंट, काफ़ी डिसेंट और काफ़ी सुंदर ये लगता है। बट फेस के ऊपर डिपेंड करता है जा रहा है या नहीं, तो आपको थोड़ा सा हिट एंड ट्रायल तो करना पड़ेगा। इसको थोड़ा सा डाउन रखें, फॉल दें, यहाँ पे होल्ड कर सकते हैं। नाउ इसको आपने फाइन इनविजिबल पिन से इसको आपने लॉक करना है, ठीक है। I am just using fine invisible pin for the locking purpose. तो सी ये आपकी फाइन पिन्स होती हैं, मे बी आपको दिख रही हो। ये देखिए बहुत छोटी सी पतली सी पिन्स है, ये आपकी दिखती भी नहीं है। And just you have to lock by fine pins. तो जैसे आपने ये you pins लगाई है तो ऐसे ही आपने ये you pins लगा लेनी है। तो I am just using fine pins. ये देखिए इसको लॉक कर लेना है आपने ऑन फ्रंट एरिया पे। यहाँ पे हम इसको लॉकड आउट कर देंगे। ये देखिए ये लॉक है एंड जस्ट इसको आपने एज अ you pins की तरह आपने इसको इन the top area पे आप जस्ट इसको लगा देंगे और ये लॉक्ड हो जाएगा। सेक्शन ऊपर की तरफ जा रहा है तो इसको भी आप यहीं अप्लीकेबल करें। Now again I am just locking on the top area और यहीं पे आपने इसको फाइन पिन से लॉक कर देना है। बाद में ये you pins आपने हटा देनी है because ये केवल हमने जब हम इस पैटर्न को बना रहे हैं उसके लिए हमने इसको जस्ट होल्ड के लिए हमने लगाया था, बाकी लॉक के लिए हम फाइन इनविजिबल पिन ही यूज़ करेंगे। तो ये आपकी पिन्स जो है विजिबल भी नहीं होंगी और आपका सेक्शन भी जो है लॉक हो जाएगा। सी सो अभी ये आपकी पिन्स भी यहाँ पे इतनी विजिबल नहीं है और आपका सेक्शन भी जो है वो लॉक हो गया है। तो इस तरीके से आपने इस फ्रंट को सेट करना है और इसको थोड़ा सा फॉल डाउन होने दें because ये थोड़ा सा फॉल डाउन होते हुए आना चाहिए। जब आप इसको डार्क हेयर के ऊपर बना रहे होंगे तो ये बिल्कुल भी नहीं विजिबल होंगी पिन्स आपकी और काफ़ी अच्छा लुक इसका आएगा। इस पॉइंट से भी हम इसको थोड़ा सा दबा देते हैं। तो हम फाइन पिन्स जस्ट यूज़ कर रहे हैं इसको लॉक करने के लिए। बस सेक्शन के बराबर आपने इसको लगानी है। तो ये वाला आपने कुछ इस तरीके से फ्रंट बना लेना है। एंड now other side से भी हम इसको सेट करने वाले हैं। ओके, सो now इस साइड से अगर आपने फेस फ्रेमिंग सेक्शन छोड़ने हैं तो फेस फ्रेमिंग सेक्शन आपको इस साइड से छोड़ना पड़ेगा और इस साइड से भी आप एक फेस फ्रेमिंग सेक्शन छोड़ सकते हैं, बट ये तभी छोड़ेंगे जब क्लाइंट के फेस पे नीड हो, otherwise you have to play just back. इसको बैकवर्ड की तरफ आपको प्ले करना पड़ेगा। तो हम इसको पीछे की तरफ ही प्ले कर रहे हैं। तो ये आपने सेक्शन को लिया, ओसिस का स्प्रे आप कर सकते हो एंड इसको भी देखो, अभी हमने फ्रंट पे क्या दिया है, केवल नीट लुक दी है, तो इसमें हमने कोई लाइंस वगैरह नहीं बनानी। जैसा आप इसको हल्का सा स्प्रेड करें और इसको बैकवर्ड की तरफ ही आप ले जाएं, बैलेंस करते हुए सेक्शन को कि ये कहाँ पे अच्छा लगेगा। तो इसको एक बार ही देख लेते हैं। ये आप टॉप पॉइंट पे देखें, यहाँ अच्छा लग रहा है, थोड़ा फॉल में अच्छा लग रहा है, या बिल्कुल इसको ऊपर ले जाएं। सो थोड़ा सा आपने देखना है किधर ज़्यादा अच्छी इसकी लुक आ रही है, तो इसको हम देख लेते हैं। तो ये आपकी अपवर्ड की लुक है कि अगर आप इसको ऊपर की डायरेक्शन में ले जाते हैं। ये आपका मिडवे का लुक है, तो ये मिड में ज़्यादा अच्छा लग रहा है, तो हम इसको मिड पे देने वाले हैं। ओके, तो आप इसको यहीं पे ले जाएंगे, तो स्ट्रेट पफ के इक्वलिटी में इसको मर्ज करते हुए हम बैक पॉइंट पे ले जाएंगे और यहीं पे हम इसको लॉक करने वाले हैं। तो इससे आपकी फेस फ्रेमिंग भी आ जाएगी। अब ये थोड़ा यहाँ से डाउन तक जा रहा है, तो यहाँ से आप इसको हल्का सा डाउन भी प्ले कर सकते हो। तो यहाँ तक आपने इसको ले जाना है और बैक पॉइंट पे आप इसको बॉबी पिन से जस्ट लॉक कर देंगे। तो हमने पीछे बॉब पिन से इसको लॉक कर दिया है। Now just do final spray. ये देखिए, नीट करें इसको, एक भी फ्लाई हेयर्स नज़र ना आए। जहाँ पे फ्लाई हेयर्स दिखते हैं जस्ट do hard spray और उसको आपने नीट कर लेना है। हार्ड स्प्रे करें और उसको जस्ट नीट कर दें। फ्रंट पॉइंट पे भी आप स्प्रे करें और इसको क्लीन करें, नीट एंड क्लीन करें। अदर साइड से भी फ्लाई फ्रिजी हेयर, जिस डायरेक्शन में आपका हेयर जाना चाहता है उसको उसी डायरेक्शन में प्ले करें। अगर आप उसको अपोजिट साइड प्ले करते हैं तो वो ज़रूर ख़राब हो जाएगा। तो जस्ट आपको हेयर को वहीं प्ले करना है जहां उसका डायरेक्शन है। तो उसको भी हम जस्ट बैकवर्ड की तरफ प्ले कर रहे हैं और फ्रिजी हेयर को जस्ट हम लॉक कर रहे हैं। ओके, सो कुछ इस तरीके से हमने इसको बनाना है और ये है आपका फ्रंट वेरिएशन। और बैक में हम इसको जो है बॉबी पिन से जस्ट टाइट करके लॉक कर लेंगे बोथ ऑफ साइड के सेक्शन। तो ये हमारे सेक्शंस जो हैं सारे, ये मैं बैक पॉइंट पे भी एक बार आपको दिखा देता हूँ। ये जो सारे फ्रंट के सेक्शन हैं वो हमने इसी पॉइंट पे जो है लॉक कर दिए हैं। और अब बैक पॉइंट पे आप जो मर्जी स्टाइलिंग बनाना चाहो, अगर आप कुछ ओपन स्टाइलिंग प्ले कर रहे हैं तो ओपन स्टाइलिंग के लिए आपने ये सारे कर्ल्स कर लेने हैं एंड कर्ल्स करने के बाद इन पिंस को आप पिन अप करके हाइड कर लें। या आप कुछ बन स्टाइलिंग बना रहे हैं तो सारे हेयर को लेके आपने यहाँ पे बन बना लेना है, तो पिंस आपकी सारी कवरेज हो जाएंगी। ओके, सो कुछ इस तरीके से आपने ये फ्रंट तैयार करना है विद मांग टीका सेटिंग। और इसमें आपने दोस्तों याद से जो है डबल टेप ज़रूर लगाना है, क्योंकि कई बारी क्या होता है कि क्लाइंट या आप डबल टेप लगाना भूल जाते हो तो क्लाइंट का मांग टीका जो है मूव ऑन होता है। तो ऐसे ना करें, आप ज़रूर याद से आप डबल टेप लगाएं, क्योंकि अगर क्लाइंट फंक्शन पे निकल गई हो और उसका मांग टीका लॉक नहीं है तो फिर काफ़ी प्रॉब्लम होने वाली है, क्योंकि वो मांग टीका मूव करता रहेगा। तो एक छोटा सा डबल टेप आपके इसके नीचे लगा लेना है। तो मैं एक छोटा सा डबल टेप ले लेता हूँ। ये छोटा सा डबल टेप ले लिया हमने। सो मांग टीके के नीचे दोस्तों आपने जो है ये डबल टेप लगा लेना है। ये हमने जस्ट मांग टीके के पीछे जो ये पेंडल होता है इसके पीछे आपने जस्ट लगा देना है और इसको फोरहेड के सेंटर पॉइंट पे आपने जहाँ पे आपको ये चाहिए जस्ट इसको प्रेस करके आप उसको लॉक कर दें, तो इससे अब आपकी मूवमेंट नहीं रहेगी। ये जस्ट ठीक है, इसको जस्ट आपने प्रेस करके इसको यहीं पे लॉक कर देना है, तो अब आपका मांग टीका कहीं मूव नहीं होएगा। आपको थोड़ा मांग टीके के अकॉर्डिंगली इसको लगाना पड़ेगा कि बड़ा है तो बड़ा आएगा आपका डबल टेप और छोटा है तो छोटा डबल टेप आपको इसको लगाना पड़ेगा। सो दोस्तों ये कुछ इस तरीके से आपने काइंड ऑफ bridal लुक भी आप ये प्ले कर सकते हो। और जस्ट इसको हम इयरिंग भी आप पहना लेते हैं हम। सो दोस्तों इस तरीके से आपने इसको डबल टेप से लाइक लॉक कर लेना है ताकि ये मांग टीका मूव ना हो। ये हमने इयरिंग भी पहना ली है। तो कुछ इस तरीके से आप ये लुक आप तैयार कर सकते हो, काइंड ऑफ bridal लुक भी आप दे सकते हो। काफ़ी लाइक एलिगेंट एंड डिसेंट लगता है ये फ्रंट वेरिएशन। एंड ये देख लीजिए कुछ इस तरीके से आपका यहाँ से और ये फ्रंट की कुछ इस तरीके से लुक आएगी। बैक पॉइंट पे आप कोई सा भी स्टाइलिंग आप प्ले कर सकते हो। तो कुछ इसका ये फाइनली लुक है, ये देखिए ये यहाँ पे आपका पफ आ जाएगा एंड this is the इसका ये इसका फ्रंट लुक। ओके सो दोस्तों कुछ इस तरीके से आपने डबल टेप लगा के मांग टीकों को सेट करना है एंड कुछ इस तरीके का आपका लुक आएगा। काफ़ी अच्छा लगता है, काफ़ी elegant and decent hairstyle लगता है, simple सा लगता है, नीट एंड क्लीन स्टाइलिंग है, क्लासी स्टाइलिंग है और काफ़ी अच्छा इसका लुक आता है। Bridal hairstyle में भी आप इसको प्ले कर सकते हो। सो कुछ इस तरीके का इसका लुक आएगा, फाइनली लुक ये आप देख सकते हैं। ये टर्निंग पॉइंट जैसा आपको ईयर के टॉप एरिया से यहाँ तक और यहाँ तक इसको शो करना है। फॉल भी आएगा और टर्निंग पॉइंट जैसा आपको इन the corner point पर आपको शो करना पड़ेगा।
एंड जस्ट आप, क्योंकि हम ये नीट स्टाइलिंग प्ले कर रहे हैं तो इधर से भी आप लेयरिंग वर्क ना दें, नीट ही स्टाइलिंग दें, तभी काफ़ी सुंदर लगेगा। तो कुछ इस तरीके से आपने इस हेयर स्टाइलिंग को कंप्लीट करना है। ये कुछ इस तरीके का इसका फ्रंट वेरिएशन का लुक आएगा। ये फ्रंट वेरिएशन हो गया, कुछ ईजी सा पफ आप लोगों को समझ में आ गया होगा कैसे बनाना है। सेक्शनिंग भी आपको समझ में आ गई होगी कैसे बनाना है। सो स्टफिंग का भी I hope आप लोगों का फंडामेंटल क्लियर हो गया होगा, डाउट खत्म हो गए होंगे कि लाइक कैसे आपने स्टफिंग को लॉक करना है। सो ये कुछ टॉपिक हमने कवर करे, जैसे बैक कॉमिंग, स्टफिंग को सेट करना, फ्रंट वेरिएशन साथ साथ में ही थोड़ा सा simple सा है, एंड स्टफिंग को कैसे प्लेस करें, और top puff, ये इसी को हम बोलते हैं top puff for the dupatta setting with long stuffing, ठीक है, ताकि हम दुपट्टा उस पर सेट कर सकें। अब इसके ऊपर आप दुपट्टा सेट कर सकते हो because of ये काफ़ी सॉलिड है, हैवी दुपट्टाज भी हैं तो हम इसके ऊपर सेट कर सकते हैं। सो दोस्तों प्लीज़ मुझे बताइएगा ज़रूर ये वीडियो आपको कैसी लगी, मेंशन ज़रूर कीजिएगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो इसे लाइक शेयर ज़रूर करें अपने दोस्तों के साथ में, उन लोगों के साथ में जिनको भी हेयर स्टाइलिंग सीखनी है। दोस्तों हम हर हफ्ते आप लोगों के लिए ऐसी हेयर स्टाइलिंग से रिलेटेड वीडियो लाते रहते हैं। अगर आपके कोई कमेंट्स होते हैं, कोई सुझाव होते हैं तो नीचे कमेंट्स बॉक्स पे आप कमेंट्स कर सकते हैं। और हमारे चैनल पे नए आए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और आइकन बेल जो नोटिफिकेशन बेल होती है उसको ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा, इससे कि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। सो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नई वीडियो में कुछ नई स्टाइलिंग के साथ। तब तक अपना ध्यान रखिएगा और आप लोगों का प्यार एंड सपोर्ट ऐसे बनाए रखिएगा। Till then bye bye, take care.